कि कुछ लोगों को अगर मेरी वीडियोस से दिक्कत होती है देखने में, अगर मैं इन चीज़ों पर अगर आपसे बात कर रहा हूँ, डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन तक इन चीज़ों को पहुँचा रहा हूँ, अगर कुछ लोगों को मेरी इन वीडियोस से दिक्कत होती है तो मैं मेहरबानी करके बोलता हूँ कि वो वीडियोस ना, जिस जगह पर हम हैं अभी, जिस नाम से ये जाना जाता है, इस जगह का नाम है खरौठी, जो कि बाड़ी रोड और जो कि रामबन डिस्ट्रिक्ट से, मतलब आधा रामबन से आता है और आम है। यहाँ बाड़ी से तीन या चार घंटे हमें लगे आने के लिए और जगह इतनी अच्छी है कि आप वीडियो में देख सकते हैं कि कितनी खूबसूरत जगह है और यहाँ से जो है व्यू कितना अच्छा है। सामने आप देख सकते हैं जो सुद्धमहादेव जाना चाहते हैं शॉर्टकट यहाँ से रास्ता, लेकिन अगर यहाँ पर रोड होती, जो बाहर के लोग आना चाहते हैं, जो यहाँ से देखना चाहते हैं, भाई बुलंदपुर की साइड है, हम्बल की साइड है, गोवा की साइड है और मुगोता की साइड है और भ्योता की साइड है, लेकिन वो नहीं आ सकते हैं। क्यों नहीं आ सकते? क्योंकि रोड। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप जुड़ चुके हैं VoM News के साथ। मैं हूं आपका मेज़बान prince_suheer। सबसे पहले मैं आपको यहाँ की जो ब्यूटी है वो दिखाने की कोशिश करूंगा और जो बैकग्राउंड में आप देख रहे हैं इस बारे में भी बात करूंगा कि ये इधर का नाम क्या है और ये कहाँ पर पड़ता है। कैमरामैन से रिक्वेस्ट करूंगा कि यहाँ की जो ब्यूटी है वो आप सबसे शेयर करें और आप वीडियो में देखें कि क्या खूबसूरती है यहाँ की। आप बात करेंगे जो हमारा बैकग्राउंड दिख रहा है, तो ये जो बैकग्राउंड में आप देख रहे हैं यहाँ का नाम जो है नगार टॉप और जो है सेव्स पड़ता है। जो यहाँ के लोकल लोग होंगे वो आखिर इस चीज़ को जानते होंगे कि ये कहाँ का एरिया है, कहाँ पड़ता है। जो ये नगार टॉप है ये मुगोता से सीधा पड़ता है और जो इसके अपोजिट पड़ता है ये है द्रो टॉप, जहाँ marmat के लोग काफ़ी जाते भी हैं और आप सब जानते भी होंगे। जिस जगह पर हम हैं अभी, जिस नाम से ये जाना जाता है, जगह का नाम है खरौठी, जो कि बाड़ी रोड और जो कि रामबन डिस्ट्रिक्ट से, मतलब आधा रामबन से आता है और आधा marmat से आता है, ब्लॉक असर और ब्लॉक marmat से। खरौठी, अब जिस जगह पर मैं हूँ अभी, ये खरौठी जगह है। देखिए यहाँ की खूबसूरती क्या है, हम इस वीडियो को बनाने का मकसद क्या है, आप इस चीज़ को हम दिखाने की कोशिश क्यों कर रहे हैं। देखिए सबसे पहले मैं एक बात आपको कहूँगा कि खरौठी हो या कि मर्म, जो बाड़ी का पीछे एरिया आता है, रोड अभी यहाँ पर नहीं है। आखिर क्यों नहीं है, क्यों नहीं निकल रही है, ये अभी तक कोई हमें पता नहीं चला है। खरौठी जिस जगह पर हम हैं, यहाँ बाड़ी से तीन या चार घंटे हमें लगे आने के लिए और जगह इतनी अच्छी है कि आप वीडियो में देख सकते हैं कि कितनी खूबसूरत जगह है और यहाँ से जो है व्यू कितना अच्छा है। सामने आप देख सकते हैं जो सुधमादेव जाना चाहते हैं शॉर्टकट यहाँ से रास्ता है। और जो सीधा है वो है सेव्स, उसके बाद रोड टॉप है, फिर इसके ऊपर साथ में भियोता पड़ता है, उसके साथ में मुगोता पड़ता है, फिर सामने जो है लब्बड़ पड़ता है, इस साइड जो है मूठी है, भड़गरा है, हम्बल है। इधर से पूरा कवर होता है कि देखना क्या क्या चीज़ है। यहाँ सामने जो है बुलंदपुर है, लेकिन अगर यहाँ पर रोड होती, जो बाहर के लोग आना चाहते हैं, जो यहाँ से देखना चाहते हैं, भाई बुलंदपुर की साइड है, हम्बल की साइड है, गोवा की साइड है और मुगोता की साइड है और भियोता की साइड है, लेकिन वो नहीं आ सकते हैं। क्यों नहीं आ सकते हैं? क्योंकि रोड ही नहीं है। चलो ठीक है, रोड नहीं है। दूसरी बात कि टूरिज़्म, मैं पहले भी एक वीडियो बना चुका हूँ टूरिज़्म पर, जो कि नगार टाप का टॉपिक था। आज भी मैं यही कहूँगा कि मरमत को फिर से इग्नोर किया जा रहा है, फिर से टूरिज़्म का कोई पता ही नहीं है कि मरमत कहाँ है। खाली सुना है कि मरमत एक खूबसूरत जगह है, किसी से भी पूछेंगे आप, हाँ जी खूबसूरत जगह है, अच्छी दिखती है, लेकिन जहाँ टूरिज़्म होना था वहाँ नहीं दे रहे हैं। अब क्यों नहीं दे रहे हैं? जहाँ पर हम हैं यहाँ भी अच्छी जगह है भाई, टूरिज़्म आ सकता है, रोड यहाँ पर आ सकती है। जो बुलंदपुर की रोड यहाँ से दिख रही है वो यहाँ से इसके साथ कनेक्ट हो सकती है यहाँ के लिए। आप वीडियो में देख सकते हैं बुलंदपुर की रोड जो है दिख रही है, क्या ये रोड नहीं निकल सकती है? यहाँ के लिए कनेक्ट हो सकती है। और यहाँ जो टूरिज़्म बाहर के लोग आएंगे, फिर जो है मरमत जो फिर ज़्यादा आगे मतलब जाएगा, फेमस होगा। हम एक्सप्लोर कर रहे हैं कि देखिए मरमत की खूबसूरती क्या है। हमारा मकसद ये है कि हम मरमत को एक्सप्लोर करेंगे कि डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन या एलजी गवर्नमेंट जो है वो इग्नोर कर रही है, लेकिन हम लोग इग्नोर नहीं कर रहे हैं। और दूसरी बात ये मैं कहूँगा कि कुछ लोगों को अगर मेरी वीडियोस से दिक्कत होती है देखने में, अगर मैं इन, इन चीज़ों पर अगर आपसे बात कर रहा हूँ, डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन तक इन चीज़ों को पहुँचा रहा हूँ, अगर कुछ लोगों को मेरी इन वीडियो वीडियोज़ से दिक्कत होती है तो मैं मेहरबानी करके बोलता हूँ कि वो वीडियोज़ ना देखें, वो छोड़ सकते हैं, स्किप कर सकते हैं और कहीं और दूसरी जगह देख सकते हैं। मैं इन चीज़ों पर वीडियो और बनाता रहूँगा और मरमत को टूरिज़्म जो है मिलना चाहिए और वो मिल के रहेगा, चाहे वो आने वाले साल में रहा या एक दो साल के बाद मिलेगा, चाहे वो जहाँ हम अभी हैं यहाँ मिला या कि द्रो टाप या नगार टाप के लिए मिला, लेकिन हम डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन को यहाँ तक फोर्स करेंगे कि टूरिज़्म जो है वो मिलेगा। अगर किसी को दिक्कत होती है तो मेहरबानी करके वो वीडियो को छोड़ सकते हैं। अब आएंगे मेन मुद्दे पे कि रोड क्यों नहीं पहुंच रही है। यहाँ की बात नहीं है, जहाँ पर हम ये हैं यहाँ की बात नहीं है। भियोता तक रोड पहुंची है और द्रोड़ जो है पाँच किलोमीटर वहाँ से दूर है। और जो यात्रा जाती है मनमेश यात्रा, वहाँ भी रोड नहीं पहुंची है।
क्यों नहीं पहुंची? हमने जो है मुद्दा रखा है कि रोड और टूरिज्म जो है वो मिलना चाहिए marmat को। देखिए जी, मैं ये कहता हूँ marmat के लिए रोड और हाईवे जो है निकल रहा है, ठीक है, निकल रहा है हाईवे, हमने कह रहे हैं कि डेवलपमेंट नहीं हो रही। मेन मुद्दा जो है टूरिज्म और रोडों पर है। देखिए, अगर यहाँ पर खरौंठी जो इस एरिया के नाम है, अगर यहाँ रोड होती जिस जगह पर हम हैं, भाई लोग बाहर से आकर इस चीज़ को देखेंगे कि marmat की क्या खूबसूरती है। अब रही दूसरी बात, जो पार रोड आ गया, नगार टाप आ गया, चले नगार के लिए मैं अलग बात करूंगा कि रोड जो है खर्चा लगेगा गवर्नमेंट का, ठीक है, लेकिन द्रोड़ टाप के लिए खर्चा नहीं लगेगा आपका। क्यों नहीं लगेगा? बिहोता तक, बिहोता तक आपकी रोड जो है पहुंच चुकी है, उधर से पाँच किलोमीटर दूर आपने खाली पहुंचानी है रोड, ठीक है। अगर वहां पहुंचा देंगे तो marmat में डेवलपमेंट होगी। अब वो कैसे डेवलपमेंट होगी? डेवलपमेंट ऐसे होगी जब टूरिज्म आएगा, जो यहाँ की यूथ है, जो घर बैठे हुए हैं, उनको जो रोज़गार नहीं मिल रहा है, उनका एक ज़रिया खुल जाएगा आगे कमाने का। जब टूरिज्म आता है, बाहर के लोग आते हैं, tourist आते हैं, वैसे उनका रोज़गार खुलेगा। लेकिन डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन को कोई परवाह ही नहीं है, खाली बोलते हैं marmat एक खूबसूरत है, सुन लिया है खूबसूरत है, लेकिन जहाँ रोड पहुँचानी है वहाँ नहीं पहुँचाई जा रही है। लास्ट में यही रिक्वेस्ट रहेगी आप सबसे, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन को जगाएं। इसी के साथ दीजिए इजाज़त। ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए हमारा यूट्यूब चैनल और हमारा पेज को फॉलो कीजिए। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।